Integration निकालना है sine cube x into cos cube x d x. इसका क्या करना है, हमको integration निकालना है। इसको हम लिख सकते हैं sine cube x into cos square x into cos x d x. Cos cube x को हम लिख दिए हैं cos square x into cos x. Sine cube x into cos square x बराबर फॉर्मूला होता है one minus sine square x, तो ये हो जाएगा one minus sine square x, ये तो cos square x d x हो जाएगा। इन दोनों को रहने देते हैं और इनको और इनको क्या कर लेते हैं, कैलकुलेट कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा sine cube x minus sine, गुना में क्या होता है, पावर जुड़ता है, तो ये थ्री पावर था, यहाँ पे टू था, तो क्या होगा, पावर फाइव हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। अब ये हो जाएगा कॉस एक्स डी एक्स। इसको हम सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व करते हैं, तो पुट साइन एक्स को हम क्या मान लेते हैं, यू मान लेते हैं। अब इसका क्या होगा, इसका डिफ्रेंसिएशन होगा, तो साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होगा, कॉस एक्स होगा एक्स के रिस्पेक्ट में, और डी यू का हो जाएगा d u upon d x. अब इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कीजिएगा तो कॉस एक्स डी एक्स हो जाएगा। यहाँ पे कॉस एक्स डी एक्स है, वहाँ पे हम क्या डाल देंगे, इतना डाल देंगे, डी यू डाल देंगे। और जहाँ पे साइन क्यू एक्स है वहाँ पे यू क्यू डाल देंगे। यहाँ पे साइन का पावर फाइव एक्स है तो ये हो जाएगा यू का पावर फाइव हो जाएगा यहाँ पे, तो ये हो जाएगा यू का पावर थ्री माइनस यू का पावर फाइव, ये कॉस एक्स डी एक्स की जगह पे कितना हो जाएगा, डी यू हो जाएगा। जब इसको हम सेपरेट करेंगे तो ये हो जाएगा यू का power three d u minus u का पावर फाइव डी यू हो जाएगा। इसका integration क्या होगा, वन अपॉन फोर यू का पावर फोर हो जाएगा minus one upon six u का पावर सिक्स प्लस सी हो जाएगा।
integration में क्या होता है, पावर जुड़ता है और जितना पावर रहता है उससे डिवाइड होता है, इसलिए यहाँ पे फोर हुआ, यहाँ पे पावर थ्री था तो एक जुड़ गया तो पावर फोर हो गया और फोर डिवाइड में आ गया। यहाँ पे पावर फाइव था तो एक जुड़ा तो कितना हो गया, सिक्स हो जाएगा, सिक्स डिवाइड में भी आ जाएगा। अब ये हो जाएगा वन अपॉन फोर, यू को हम कितना माने हुए थे, यू को हम माने हुए थे sine एक्स। अब ये हो जाएगा sine एक्स का power four x minus one upon six sine x का पावर सिक्स एक्स हो जाएगा प्लस सी। यह इसका फाइनली आंसर हो गया। जहाँ पे यू था वहाँ पे हम sine एक्स डाल दिए हुए हैं, क्योंकि यहाँ पे हम माने हुए थे sine एक्स को क्या माने हुए थे, यू माने हुए थे।